हेलो डियर स्टूडेंट्स, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Study With Dular में। बच्चों, ये Class 6 का मैथ बुक है, चैप्टर 5 है और Ex5.7। तो आज हम लोग इसको कंप्लीट करेंगे। इसमें ज़्यादा कुछ बनाने का नहीं है, इसमें समझने के लिए स्पेशली है। क्वेश्चन नंबर 2 में यहाँ पे बतला रहा है कि give reasons for the following. ये जो स्टेटमेंट यहाँ पे दिया हुआ है उसके लिए कारण बतलाना है। A square can be thought of as a special rectangle. एक स्क्वायर को एक स्पेशल रेक्टेंगल के जैसा सोच सकते हैं। तो सोच सकते हैं, क्यों सोच सकते हैं, रीजन देना है। तो यहाँ पे आप समझ लीजिए 2 नंबर का ए लेते हैं और यहाँ पे क्यों सोच सकते हैं, आप एक पिक्चर बना लेते हैं। ये हो गया स्क्वायर और ये हो गया रेक्टेंगल, ठीक है, एक रेक्टेंगल। तो इसमें जो प्रॉपर्टीज़ है, इसमें उस तरह की प्रॉपर्टीज़ क्या-क्या मिल रहा है। तो सबसे पहला प्रॉपर्टीज़ हो गया कि इसमें 90 डिग्री का एंगल जो है, इसमें भी 90 डिग्री का एंगल है, सभी एंगल्स 90 डिग्री का है। और दूसरा प्रॉपर्टीज़ क्या हो गया कि इसका जो है आमने सामने का जो है, मतलब अपोजिट साइड्स जो है वो इक्वल है। तो इसका भी अपोजिट साइड इक्वल है, इसमें तो सभी इक्वल रहता है, इसके अपोजिट में इक्वल है और इसके अपोजिट में ये इक्वल है। तो ये दो प्रॉपर्टीज हो गया। तो हम इसमें क्या लिख सकते हैं, because, इस तरह से हम इसको दिखा सकते हैं कि because, क्योंकि angles of rectangle are right angles, इसमें जितने भी एंगल्स है वो राइट एंगल है, और and opposite sides are equal, और अपोजिट साइड इसका भी इक्वल है, इसका इक्वल है। इस तरह से दो प्रॉपर्टीज है, इसीलिए हम स्क्वायर को एक रेक्टेंगल, स्पेशल रेक्टेंगल के रूप में हम सोच सकते हैं। बी नंबर में क्या कह रहा है, rectangle can be thought of as a special parallelogram. एक रेक्टेंगल को एक स्पेशल पैरेललोग्राम के रूप में हम सोच सकते हैं। तो बी नंबर में हम यहाँ पे एक रेक्टेंगल बनाते हैं, ये रेक्टेंगल हो गया, और एक पैरेललोग्राम बनाते हैं। तो यहाँ पे ये हो गया पैरेललोग्राम, ये हो गया। तो इसमें सिमिलरिटीज़ क्या है, कितनी सिमिलरिटीज़ मिल रहा है। यहाँ पे सबसे पहले हम देखते हैं अपोजिट साइड्स इक्वल है, इसका और इसका भी वही है, अपोजिट साइड्स जो है इक्वल है। और दूसरा इसमें दोनों साइड्स, अपोजिट साइड्स जो है वो एक दूसरे का पैरेलल है। तो दो प्रॉपर्टीज यहाँ पे मिलता है, तो इसलिए हम इसको एक रेक्टेंगल को एक स्पेशल पैरेललोग्राम के रूप में सोच सकते हैं। तो यहाँ पे हम लिखते हैं because, इस तरह से हम इसकी सिमिलरिटीज को दिखा सकते हैं, because opposite sides are equal and parallel. C number में दिया हुआ है a square can be thought of as a special rhombus. क्या एक स्क्वायर को स्पेशल रेम्बस के रूप में सोच सकते हैं? तो यहाँ पे सी नंबर लेते हैं और इसको एक पिक्चर बना लेते हैं स्क्वायर का। सबसे पहले स्क्वायर का बनाते हैं और एक रेम्बस का बनाते हैं। तो रेम्बस ये हो गया, ये इस तरह से हो गया।
उसके बाद सिमिलरिटीज मिलाते हैं, इसका एंगल्स नहीं मिलता है, लेकिन फोर साइड्स इसका इक्वल होता है, तो इसमें भी फोर साइड्स इसका इक्वल होता है। उसके बाद इसका डायगोनल्स जो होता है, ये डायगोनल्स और ये डायगोनल्स, इसका डायगोनल्स और ये इसका, इस तरह से। तो ये डायगोनल्स जो होता है एक दूसरे पर परपेंडिकुलर होता है, तो ये दो सिमिलरिटीज मिल रहा है। इस रूप से हम एक स्क्वायर को एक रेम्बस के रूप में, स्पेशल रेम्बस के रूप में सोच सकते हैं। यहाँ पे हम लिख लेते हैं because, इस तरह से हम दिखा सकते हैं लिखकर, because all sides are equal and diagonals are perpendicular. और डी नंबर में क्या कह रहा है, तो डी नंबर में कह रहा है squares, rectangles, parallelograms are all quadrilaterals. ये सभी जो है क्वाड्रिलेटरल्स। क्वाड्रिलेटरल क्या होता है, जिसमें फोर साइड्स होता है, फोर साइड्स होता है, इसलिए उसमें फोर एंगल्स भी होता है, तो इसीलिए ये रीजन हो जाएगा डी नंबर का। यहाँ पे लिखते हैं because this have, इस तरह से हो जाएगा because this have four sides and four angles. इसमें चार साइड्स होते हैं और चार एंगल्स होते हैं। तो यहाँ पे लास्ट में दिया हुआ है, ई नंबर में दिया हुआ है square is also a parallelogram. Square क्या एक पैरेललोग्राम है, तो किस तरह से है, किस तरह से रीजन देना होगा। सबसे पहले एक स्क्वायर बना लेते हैं, ई नंबर में एक स्क्वायर बनाते हैं और एक पैरेललोग्राम बनाते हैं। पैरेललोग्राम ये हो गया इस तरह से। सिमिलरिटीज क्या मिल रहा है इसमें, जो है अपोजिट साइड्स इक्वल है और इसका भी अपोजिट साइड, वैसे तो स्क्वायर के फोर साइड्स जो है इक्वल है, लेकिन ये कहा जा सकता है कि इसके अपोजिट साइड इक्वल है, ये भी सही है। और इसमें जैसे कहा जा रहा है कि अपोजिट साइड इक्वल है, तो इसमें भी ये सिमिलरिटीज आ जाता है कि ये भी इक्वल अपोजिट साइड इक्वल है। अब इसमें दूसरा सिमिलरिटीज क्या मिल रहा है, इसका साइड जो है पैरेलल है, इस तरह से पैरेलल है, इक्वल जो यहाँ डिस्टेंस होता है उसको पैरेलल बोलते हैं। साथ साथ में ये लाइन अगर चलता है तो इक्वल डिस्टेंस होगा, वो पैरेलल होता है। और ये जो है, ये भी जो है पैरेलल लाइन होगा इसमें भी। तो दो सिमिलरिटीज यहाँ पे मिल रहे हैं, तो हम इसको लिख सकते हैं because, ये रीजन हम दे सकते हैं because opposite sides are equal and parallel, opposite side equal है और पैरेलल भी है। तो यहाँ पे ये कंप्लीट हो जाता है। और नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री। यहाँ पे क्या कह रहा है, a figure is said to be regular if its sides are equal in length and angles are equal in measure. Can you identify the regular quadrilateral? एक जो रेगुलर फिगर जो होता है उसमें उसका सभी साइड्स जो होता है वो इक्वल होता है और उसका एंगल्स जो होता है वो भी इक्वल होता है। तो क्वाड्रिलेटरल, क्वाड्रिलेटरल में रेगुलर क्वाड्रिलेटरल को पहचानने के लिए बोल रहा है कि कौन सा रेगुलर क्वाड्रिलेटरल होगा। तो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, एक यहाँ पे क्वेश्चन नंबर थ्री लेते हैं और फोर साइड, उसका जो फोर साइड अगर हम लेते हैं और सभी साइड इक्वल हो और सभी एंगल इक्वल हो तो ऐसी स्थिति में ये फिगर हमारे पास आता है। तो ये फिगर जो है ये स्क्वायर का फिगर है, इसका आंसर मतलब हो जाएगा रेगुलर क्वाड्रिलेटरल, रेगुलर क्वाड्रिलेटरल ये हो जाएगा, स्क्वायर हो जाएगा। तो ये हम आंसर इसको लिख सकते हैं, ये आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे, यहाँ पे Ex5.7 समाप्त हो जाता है और नेक्स्ट क्वेश्चन को Solve करने के लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो पे चलते हैं।